नमस्ते दोस्तों, Kamini ki kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे पके हुए केले की बहुत ही यूनिक रेसिपी। अगर आपको केला खाना पसंद है तो ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए बिना देरी किए हुए फटाफट से शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने केले ले लिए हैं। फ्रेंड्स, अगर एक्स्ट्रा पक गए हों केले तो भी आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। टेस्ट में कोई भी परिवर्तन नहीं आएगा, गारंटी से कहती हूँ। आप एक्स्ट्रा पके हुए केले से बनाइए। जब कोई घर में केले ना खाए तब आप इस तरीके से बनाइए, सब ये रेसिपी मांग मांग कर खाएंगे, मेरी गारंटी है। तो फ़िलहाल मैंने यहाँ पे केले ले लिए हैं। तो मैं यहाँ पे फ्रेश केले का यूज़ कर रही हूँ। स्पेशली इन्हें पके, ओवर पके हुए केले से बनाएंगे ना तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो हमें वीडियो शूट करना रहता है तो लुकिंग काफ़ी अच्छी चाहिए होती है, इसीलिए मैंने यहाँ पे इस तरीके के केले लिए हैं। तो चलिए केलों को छील करके तैयार कर लेना है। अब यहाँ पे एक कढ़ाई ले ली है और मैंने इसमें डाल दिया है एक कटोरी गेहूं का आटा। तो गेहूं के आटे को अच्छे से छान करके हमें यहाँ पे यूज़ करना है और मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे कंटिन्यूसली चलाते हुए हमें भूनना है। आटा जितना बढ़िया भुनेगा उतनी अच्छी हमारी रेसिपी बन करके तैयार होगी। तो दो से तीन मिनट में ही ये आटा भुन जाता है, क्योंकि क्वांटिटी हम आटे की कम ले रहे हैं और ज़्यादा हमें इसे लाल भी नहीं करना, क्योंकि आटे को हमें दो बार यहाँ पे भूनना होगा। तो वो कैसे आप देखिएगा वीडियो में। तो हल्का गोल्डन कलर आ जाए, भीनी भीनी आटे से खुशबू आ जाए, बस इतना ही भूनना है। ज़्यादा हमें लाल नहीं करना है, या यूँ कह लीजिए एक्स्ट्रा हमें नहीं भूनना है, बस हल्का सुनहरा होने तक भून लिया है। अब हमने इसे एक प्लेट में निकाल लिया है। तो चलिए उसी कढ़ाई में मैंने जो है केले डाल दिए हैं, साथ में मैं यहाँ पे दूध ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पे एक कप मेरा छोटा है तो मैंने एक कप इस तरीके से दूध डाला है और आधा कप मैं दूध इसमें और ऐड करूँगी। तो टोटल यहाँ पे मैंने डेढ़ कप दूध ऐड किया है। अगर आपका कप बड़ा हो तो एक कप दूध भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो लीजिए दूध में उबाल आ गया है और अब हमें क्या करना है, इसको कर देना है कवर। कवर करने से दूध भी अच्छे से पक जाएगा, केले भी सॉफ्ट हो जाएंगे। तो एक या दो मिनट के लिए ही हमने इसे जो है कवर करके पकाया है और अब हम इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। तो केले अच्छे से जब सॉफ्ट हो जाएंगे ना दूध में, तो ये इजीली देखिए स्पैचुला की हेल्प से टूट रहे हैं। तो बस इसे फ्लेम को लो करते हुए हमें स्पैचुला की मदद से इसे स्मूथ कर लेना है। तो ज़्यादा स्मूथ तो ये नहीं होंगे, लेकिन जितना हो सके हम इस स्टेज पे स्मूथ कर लेते हैं और फिर मैं आगे बताती हूँ। तो लीजिए हमने इन्हें स्मूथ कर लिया है और आप देख सकते हैं दूध भी हल्का फट गया है। बस यही टेक्सचर हमें चाहिए था।
जो दूध है हमारा इस तरीके से जब केले को मैश करेंगे तो दूध फट जाएगा और छेना टाइप का बन जाएगा। जब इस तरीके से दूध फट जाए और छेना अलग हो जाए दूध पानी, तो अब हम इस स्टेज पे एक कटोरी चीनी ऐड करेंगे। मीठा आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकती हैं। इसे और टेस्टी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे डाल दिया है दो से तीन tablespoon milk powder. Friends, ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है। अगर आपके पास मिल्क पाउडर ना हो तो पूरी तरीके से स्किप कर सकते हैं, लेकिन डाल देंगे तो टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है क्योंकि हमने इसमें दूध का भी यूज़ किया है, चीनी, मिल्क पाउडर सभी चीज़ें यूज़ की हैं। तो चलिए फटाफट से अब हम सभी चीज़ों को अच्छे से एक बार मिक्स करेंगे और केले को और थोड़ा-थोड़ा स्मूथ करते जाएंगे। तो अब यहाँ पे जब तीनों चीज़ें मिल जाएंगी तब यहाँ पे हम इसमें डाल देंगे आटा। तो आटा हमें, मैंने आपसे कहा था ना कि कम ही भूनना है, तो चलिए फ़िलहाल हम आटे को मिक्स कर लेंगे इस मिश्रण में। तो केले की फ्रेंड्स ये यूनिक सी रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी, मेरी गारंटी है। तो इस तरीके से आप एक बार बचे हुए केले की रेसिपी बना करके तो देखिए, बच्चे बड़े सब मांग मांग कर खाएंगे। तो चलिए इस मिश्रण को हमें कंटिन्यूसली चलाते रहना है जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए और तले को ना छोड़ दे। तो बस हल्का हल्का रब करेंगे, जो भी इसमें छोटे पार्ट केले के दिख रहे हों तो हल्का हल्का मैश करेंगे तो सब इवनली हो जाएगा। तो अब यहाँ पे मैंने एक टेबलस्पून घी डाल दिया है। तो घी डालने से क्या होगा ना, ये बिल्कुल कढ़ाई को छोड़ देगा और सिमट करके एक तरफ आ जाएगा, या यूँ कह लीजिए हम मिश्रण को ईजिली हैंडल कर पाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसे ही मैंने इसमें घी डाला है इसने कढ़ाई के तल को छोड़ना शुरू कर दिया है। तो चलिए जब इस तरीके से मिश्रण इकट्ठा हो जाए एक तरफ, तब हमें गैस को करना है बंद और इसे हम कर लेंगे एक प्लेट में ट्रांसफ़र। तो लीजिए, जैसे आटा होता है ना, आटा गूंद करके तैयार करते हैं, बस उसी तरीके से हमें इस मिश्रण को जो है तैयार करना है। जब ये हल्का ठंडा हो जाए तो हम इस तरीके से फैला देंगे ताकि मिश्रण कम्प्लीटली अच्छे से ठंडा हो जाए। तो लास्ट में मैंने इसमें एक टेबलस्पून घी और ऐड किया है ताकि जब हम इसे हाथों से जो है मिक्स करें तब ये हमारे हाथों में बिल्कुल भी ना चिपके। तो चलिए यहाँ पे मैंने टोटल दो टेबलस्पून घी का यूज़ किया है। और अब हम जब ये कम्प्लीटली ठंडा हो जाएगा तब इस तरीके से हम मिश्रण को लेंगे और इसकी छोटी-छोटी बॉल्स टाइप की बनाएंगे और चपटा कर लेंगे। तो लीजिए हमने इस तरीके से चपटा कर लिया है और इस तरीके की करछी सभी के घर में रहती है। बस इस तरीके से हम इसके ऊपर प्रेस करेंगे और बहुत ही खूबसूरत सी डिज़ाइन बन करके तैयार हो जाएगी। तो फ्रेंड्स देखिए कितनी खूबसूरत हमारी डिज़ाइन बन रही है। तो अब आप समझ ही गए होंगे कि हम क्या बना रहे हैं। हम बना रहे हैं आटा और केले के पुए।
जो कि बहुत ही यूनिक बनेंगे, लेकिन हम इन्हें इस अंदाज में बनाएँगे जब आप इसे खाएँगे ना तो ये पुए कम बिस्किट ज़्यादा लगेंगे। तो चलिए इसी तरीके से हमने अपने सारे पुए बना करके तैयार कर लेने हैं। तो फ्रेंड्स, मैं इन्हें मोटा मोटा बना रही हूँ क्योंकि हम इन्हें जब सेकेंगे ना तो ये बिल्कुल खाने में बिस्किट टाइप के लगेंगे, लेकिन आप इन्हें और पतला भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। तो चलिए मैंने इस तरीके से इन्हें हल्का मोटा रखा है, इससे देखने में ये काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो चलिए इसी तरीके से हमने गोल बना लिए हैं और मैं आपको एक डिज़ाइन और बता देती हूँ, जो भी आपको पसंद हो आप बना सकते हैं। इस तरीके से हम सिलेंडर आकार में भी इन्हें बना करके तैयार कर सकते हैं, इससे ये देखने में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। तो जो भी डिज़ाइन आपको पसंद हो आप यहाँ पे बना सकते हैं। तो लीजिए हमने इस तरीके से बना लिए, कुछ मैंने सिलेंडर आकार के बनाए हैं, कुछ मैंने इस तरीके से गोल बना लिए हैं। तो चलिए फटाफट से हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने पैन ले लिया है, पैन में सबसे पहले हम तेल डालेंगे। तो फ्रेंड्स, मैं इसे नॉर्मल रिफाइंड ऑयल से बना रही हूँ, आप देसी घी से बना सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो, सिर्फ सरसों का तेल मत यूज़ कीजिएगा। तो तेल हमें एकदम हाई नहीं करना है, तेल हमारा मीडियम गर्म होना चाहिए, तब हम इन्हें डालेंगे। तो फ्रेंड्स, जब तेल हमारा एकदम हाई होगा ना तो हम इन्हें जैसे डालेंगे वैसे ये नीचे से ब्राउन हो जाएँगे और फटाफट से सिक जाएँगे। लेकिन हमें इन्हें बिल्कुल मीडियम रखना है और बढ़िया से इन्हें सेकना है। अगर जो है हम इसे हाई फ्लेम पे सेक देंगे ना तो सिक तो जाएँगे, लेकिन अंदर से आटा कच्चा रहेगा, वो नहीं चाहिए। तो फ्लेम हमेशा मीडियम रखिए और इन्हें धीमी आंच में ही हमें सेकना है। धीमी आंच में सेकने से ना फ्रेंड्स ये एकदम खस्ता बनेंगे और जो इनमें क्रैक्स आएंगे ना, क्रैक्स के कारण ये बहुत ही अंदर तक सिकेंगे और खाने में बिल्कुल बिस्कुट जैसे बन करके तैयार होंगे। अगर हाई फ्लेम पे सेक देंगे तो अंदर से कच्चे रह जाएंगे, जब हम आप इसे खाएंगे ना तो अंदर से आटा कच्चा निकलेगा। तो बिल्कुल वो नहीं करना है, फ्लेम को मीडियम रखिएगा और इन्हें अलटते पलटते हुए दोनों तरफ से बढ़िया से सेकना है। तो चलिए फटाफट से हम इन्हें अलटते पलटते हुए बढ़िया से सेक लेते हैं। फ्रेंड्स, ये क्योंकि हमने हल्के मोटे बनाए हैं ना तो इन्हें बढ़िया से सेकना बहुत ज़रूरी है, तभी बिल्कुल परफेक्ट रिजल्ट आएगा। अगर हाई फ्लेम पे सेक देंगे तो बिल्कुल परफेक्ट रिजल्ट नहीं आएगा। तो मैंने आपको क्रैक्स दिखाया, जब आप इसे मीडियम फ्लेम पे सेकेंगे ना तो हल्के हल्के इन सभी में क्रैक्स आने लगेंगे। तो लीजिए हमारे ये बिल्कुल सिक करके तैयार हो गए हैं और बहुत ही बढ़िया कलर आ गया है। तो फ्रेंड्स, जब ये सिक जाते हैं ना तो हल्के थोड़े हमें इन्हें डार्क ही रखना है। आप ये मत सोचिएगा कि इनका कलर ज़्यादा डार्क कर देंगे तो खाने में टेस्ट बिगड़ जाएगा, बिल्कुल भी नहीं बिगड़ेगा फ्रेंड्स। जिस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ उस तरीके से ज़रूर आप बनाइएगा, आपको इसका रिज़ल्ट जब आप इसे खाएंगे ना तो इतना अमेजिंग लगेगा कि जब भी केले बच जाएंगे ना तो आप यही रेसिपी बनाएंगे, मेरी इस बात की गारंटी है। तो चलिए फटाफट से इस तरीके से हम इनको निकाल लेते हैं। फ्रेंड्स, ये बिल्कुल भी तेल एब्जॉर्ब नहीं करते हैं और इसमें आपको छेने का टेस्ट भी मिलेगा, दूध भी हमने इसमें ऐड किया है, साथ में मिल्क पाउडर भी ऐड किया है और केला का भी फ्लेवर आएगा। तो फ्रेंड्स, आप समझ ही सकते हैं कितना अंदर से जूसी और कितना ये परफेक्ट बन करके तैयार होगा। फ्रेंड्स, मैं यूं ही हवा में बातें नहीं कर रही हूँ, आप एक बार इन्हें बनाइए और फिर मुझे कमेंट्स करके बताइएगा। सारे मीठे पकवान बनाना भूल जाएंगे एक बार जब मेरे इस तरीके से आप ये रेसिपी बनाएंगे। तो लीजिए, इसी तरीके से हमारे जो लंबे वाले हैं ना उन्हें भी हम इस तरीके से डाल देंगे और फ्लेम को हमें बस मीडियम रखना है, इस बात का विशेष ध्यान देना है। या तो फिर आप इसे बेल करके पतले पतले बनाइए तो आप इसे हाई फ्लेम पे सेक सकते हैं, लेकिन अगर आप इस तरीके से मोटे मोटे बना रहे हैं तो आपको यहाँ पे पेशेंस के साथ में इन्हें टाइम देते हुए सेकना ज़रूरी है। तो लीजिए, ये हमारे बिल्कुल सिक करके तैयार हो गए हैं। तो फ्रेंड्स, इनका कलर थोड़ा सा डार्क हो गया है क्योंकि ये सिलेंडर आकार में है ना, तो इन्हें मैंने बहुत अच्छे से सेका है ताकि अंदर से ये बिल्कुल कच्चे ना रहें। तो इसमें हमने केला यूज़ किया है ना, तो केले के कारण भी इनका कलर हल्का सा डार्क हो गया है, लेकिन टेस्ट इतना लाजवाब है ना कि आप हमेशा यही रेसिपी बनाएंगे, मेरी गारंटी है। तो लीजिए, हमारे ये बिल्कुल सिक करके तैयार हो गए हैं। देखने में भी बहुत खूबसूरत लग रहे हैं और खाने में तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं ही। तो लीजिए भाई, हमारे पके हुए केले के ये बिस्किट या यूँ कह लीजिए ये पुआ बनके बिल्कुल तैयार है। तो फ्रेंड्स, हमने इसे बनाया है बिल्कुल अलग अंदाज में और बहुत ही टेस्टी ये बने हुए हैं। तो चलिए मैं आपको तोड़ करके भी दिखा देती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, बिना सूजी डाले हुए ये इतने खस्ता और खाने में इतने टेस्टी है, हम्म, मज़ा आ गया फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को कब बना रहे हैं मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको मेरी मेहनत, मेरी रेसिपी ज़रा भी पसंद आई हो तो प्लीज़ फ्रेंड्स मुझे सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए लाती रहती हूँ बहुत ही कम सामान में बहुत ही ईजी रेसिपी। तो फ्रेंड्स, I hope आज का वीडियो पसंद आया हो। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा।